Good morning students, how are you? कल हमने साउंड वर्ड ई का चैप्टर रीड किया था, आज इसके साउंड वर्ड ई करेंगे नोटबुक के अंदर। जैसे आपने साउंड वर्ड ए पढ़ा था उसी तरह साउंड वर्ड ई हेडिंग डालिए, साउंड वर्ड ई। अब मेरे साथ साथ रिपीट कीजिए, D E N den, D E N den, N E T N E T net, H E N hen, T E N ten, P E N pen, L E G leg. फिर से रिपीट करेंगे, D E N den, N E T net, H E N hen, T E N ten, P E N pen, L E G leg. इसको टू टाइम अपनी नोटबुक में कीजिए, नीट एंड क्लीन। और इस तरह से आपका क्या हो गया, साउंड वर्ड ई। मेरे साथ साथ फिर से एक बार रिवाइज कीजिए, den, net, hen, ten, pen, leg. Okay. आज बच्चों आपको हिंदी में दो अक्षर के बिना मात्रा के शब्द लिखने हैं। दो अक्षर के बिना मात्रा के शब्द आपकी नोटबुक में आप करोगे। घर, फल, टब, जग, रथ, हल। फिर से रिवाइज कर रिवाइज करोगे। पहले मैं चैप्टर रीड करवा देती हूँ, करने तो आपको नोटबुक में सिक्स है, पर चैप्टर में करवा देती हूँ। बस, धन, वन, थन, खत, नल। आपको नोटबुक में करने हैं घर, फल, टब, जग, रथ, हल। इनको बोल बोल कर लिखना है। ये क्या है आपके दो अक्षर के बिना मात्रा वाले शब्द, इनको क्या करना है, बोल बोल के लिखना है। एक बार और बुलवा देती हूँ मैं आप लोगों को। घर, फल, टब, जग, रथ, हल। ओके।